सब्सक्राइब कीजिए LEARNINGPHARMACY चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट pharmacy वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे GPAT 2022 NOTIFICATION क्या क्या इसमें डिस्कस करेंगे। देखिए क्या है, देखिए GPAT 2022 की इंपॉर्टेंट डेट्स हम देख लेंगे, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसे होगी, registration fees and mode of payment क्या होगा ये देख लेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, Pattern Of exam कैसा होगा, GPAT 2022 syllabus and last में हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट प्रिपरेशन टिप्स जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो आप अपने GPAT 2022 को क्रैक कर सकते हैं। अब देखिए देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस किस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सबसे पहले ये जो रजिस्ट्रेशन मोड होता है ये ऑनलाइन मोड होता है, आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन। आपको क्या करना पड़ेगा, ऑफिशियल जो वेबसाइट है AICTE GPAT की उस पर जाना होगा। अभी ये जो AICTE GPAT की वेबसाइट है इस पर अभी आपको जो पिछले साल के प्रीवियस ईयर जो है उसके उसके अपडेट्स हैं, बट इस सा, इस साल की अपडेट्स जल्दी ही आ जाएंगी इस वेबसाइट पे, तो इस पर आपको जाना पड़ेगा। देन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है उसमें वो तीन स्टेप्स में होती है। सबसे पहले आपको सेल्फ रजिस्ट्रेशन करना होगा अपना। सेल्फ रजिस्ट्रेशन में कुछ अपनी आपको जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो फिल करनी होती हैं। देन उसके बाद फ़ी पेमेंट होगा, आप, आप जो जितनी भी फ़ीस होगी अभी हम आपको आगे अपनी स्लाइड पे बताएंगे कितनी फ़ीस आपको पे करनी है, तो वो फिल करनी होगी, पे करनी होगी। एंड देन फिर आपको फिल करनी होगी अपनी सारी डिटेल्स जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म जो होता है उसमें फिल करनी पड़ेंगी। देन इसके बाद क्या करना पड़ेगा, आपको अपलोड करने पड़ेगा पड़ता है कैंडिडेट को अपना स्कैंड सिग्नेचर और फोटोग्राफ। इसकी भी कुछ स्पेसिफिकेशन होती है कितनी साइज़ की फ़ोटोग्राफ और स्कैंड सिग्नेचर, वो आपको उसी साइट पे पता चल जाएगा जिस पे आप फॉर्म फिल करेंगे। एंड आपको ध्यान रखना है कि सारी डिटेल जो है वो आप करेक्टली फिल करें। और उसके बाद क्या करना होता है, प्रिंट आउट लेना होता है उस फिल्ड फॉर्म का और उसकी कॉपी भी लेनी होती है फर्दर रेफरेंस के लिए। कई बार क्या होता है कि आपको एग्जामिनेशन हॉल में एंट्री के लिए ये जो आपका ये फिल्ड फॉर्म जो है वो चेक करते हैं, तो इसको आप प्लीज़ ध्यान से भरें ना। फिर देखिए रजिस्ट्रेशन फ़ी कितनी लगेगी एंड कौन से मोड ऑफ पेमेंट होगा आपको वो देख लेते हैं। सो देखिए कैटेगरी वाइज होती है ये एप्लीकेशन फ़ीस। सबसे पहले जनरल अनरिजर्व कैटेगरीज के मेल के बारे में बताया गया था, उनको देना पड़ेगा two thousand rupees plus bank charges, जो भी बैंक चार्जेस हर स्टेट के अकॉर्डिंग लगते हैं तो वो उनको देने पड़ेंगे। दूसरी कैटेगरी में आ गई फीमेल, ट्रांसजेंडर और सारे ही देखिए E W S, O B C, S C, S T, P W D, ये सारे ही लोग आ जाते हैं, तो इनको कितना करना पड़ेगा पे देखिए thousand rupees plus bank charges होगा इनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस। फिर देखिए मोड ऑफ पेमेंट जो है तीन तरह से कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड से अगर आप देखें तो आप डेबिट कार्ड से पे कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते हैं एंड नेट बैंकिंग के थ्रू भी पे कर सकते हैं जो भी पेमेंट होती है वो।
फिर देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो क्वालिफिकेशन में क्या है कि कैंडिडेट के पास बैचलर्स ऑफ pharmacy डिग्री होनी चाहिए जब वो इस फॉर्म जब वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं। अभी बताएंगे कि अपेयरिंग कैंडिडेट जो होते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं कैसे। तो क्वालिफिकेशन में सबसे पहले हमने देखा कि बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए आपके पास pharmacy की। देन नेशनलिटी में कैंडिडेट जो है वो सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। एज में देखिए कोई प्रिस्क्राइब एज लिमिट नहीं है GPAT 2022 के लिए। अपेयरिंग कैंडिडेट देखिए अपेयरिंग कैंडिडेट वो कैंडिडेट वो बच्चे जो कि फाइनल ईयर में है, बैचलर्स ऑफ pharmacy के अपने फाइनल ईयर में, फोर्थ ईयर में हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं इस एग्जामिनेशन के लिए। फिर देखिए देखते हैं पैटर्न क्या होगा एग्जाम का। तो exam mode online computer based test होगा, कंप्यूटर पे आपको देना होगा ऑनलाइन मोड से। टाइप ऑफ क्वेश्चन देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। मैक्सिमम मार्क्स कितने, टोटल मैक्सिमम मार्क्स आपके पास देखिए 125 टोटल क्वेश्चंस होंगे और मैक्सिमम मार्क्स सारे क्वेश्चन को अगर मिला दिया जाए तो 500 मार्क्स का टोटल आपका पेपर होगा। मीडियम क्या है, इंग्लिश सिर्फ होता है, इंग्लिश और हिंदी बाईलिंगुअल लैंग्वेज नहीं होती, इसमें सिर्फ एक ही लैंग्वेज होती है इंग्लिश। देन एग्जाम ड्यूरेशन तीन घंटे का एग्जाम है। मार्किंग स्कीम में देखिए हर राइट आंसर के लिए आपको फोर मार्क्स मिलेंगे और कोई भी अगर आप गलत जवाब देते हैं तो एक मार्क्स जो है आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा, आपके टोटल जो भी आपने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं उनमें से एक एक मार्क्स कट कर लिए जाएंगे हर रॉन्ग आंसर पे। तो आपको ये सजेस्ट किया जाता है कि कम से कम रॉन्ग आंसर को आप क्लिक करें, अगर आप श्योर नहीं हैं तो स्किप करें ऐसे क्वेश्चंस को। ना फिर देखिए GPAT 2022 syllabus and preparation tips आपके लिए क्या है। सबसे पहले देखिए आपको सारे ही डिटेल्स कलेक्ट करनी है, क्या सिलेबस आपका आ रहा है, किस तरह का पैटर्न है आपका, जो हमने अभी आपको पैटर्न बताया उस तरह से पूछा जाएगा। क्या सिलेबस है, आपको अच्छे से गो थ्रू होना है सिलेबस के। सिलेबस जो है उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे, क्लिक करें उस पर और सब्जेक्ट वाइज आप देखिए कि क्या क्या टॉपिक्स आपके आते हैं gpat में, अगर आप gpat के लिए अपेयर हो रहे हैं तो। देन स्टैंडर्ड बुक से आप पढ़ाई करें, देखिए अच्छी बुक से आपको पढ़ाई करने का फ़ायदा होता है कि उसी के बेस पे आपसे आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो स्टैंडर्ड बुक्स को आप रेफर करें। अब सैम्पल पेपर जितने भी हैं या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जितने भी हैं उनको आपको ज़रूर प्रैक्टिस करना है। ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं ये हम ये हम अपने चैनल पे भी अपलोड करते रहते हैं, अभी भी करेंगे आपके एग्जाम से पहले, तो उनको प्लीज़ ज़रूर देखें। यहाँ आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस gpat के। देन सारे ही कंसेप्ट जो है आपको रिवाइज़ करने हैं, अच्छे से आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए और प्रॉपर स्लीप लेना है आपको एग्जाम से पहले। तो ये कुछ प्रिपरेशन टिप्स हैं जिनको फॉलो करके आप इसलिए अपने GPAT 2022 को क्रैक कर सकते हैं। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों LEARNINGPHARMACY.IN पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।